Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे सोशल मीडिया की वायरल खबरें। टाइटल से तो समझ ही गए होंगे, Israel को लगा है बहुत बड़ा झटका, अंधभक्तों के साथ हो गया है बहुत बड़ा फ्रॉड। शेयर करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले झटके के बारे में बात कर लेते हैं कि Israel को कैसे बड़े झटके लग रहे हैं। भारत से एक बड़ा झटका लग गया है, लेकिन इससे बड़ा झटका मीडिया से भी लगा है, क्योंकि 15 तारीख को उसने एक बिल्डिंग गिराई थी ये कहते हुए कि हमास इसके अंदर से ऑपरेट करता है। अल जजीरा का ऑफिस था उसके अंदर, the associated press का ऑफिस था उसके अंदर, लेकिन जिस तरीके से उसने मीडिया को रास्ते से हटाया, अब उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन बैठाने की बात हो रही है, क्योंकि ये दोनों मीडिया अभी दुनिया के सबसे बड़ी मीडिया में काउंट होते हैं और दोनों मीडिया से गाजा की जो खबरें बाहर आ रही थी दुनिया में, वो दोनों ही मीडिया कवरेज कर रहे थे। उन दोनों मीडिया को रास्ते से हटा करके क्या किया Israel ने कि अपना रास्ता साफ कर दिया, वो जो चाहे गाजा में कर सकता है। यही बयान भी सीईओ ने दिया था एसोसिएटेड प्रेस के। उन्होंने कहा कि अब गाजा में जो कुछ हो रहा है वो दुनिया को नहीं पता चलेगा। यही नहीं, अब इन्वेस्टिगेशन बढ़ाने की बात हो रही है, इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन Israel के एयर स्ट्राइक के ऊपर जो उन्होंने गाजा की सिटी के अंदर उस बिल्डिंग के अंदर किया जहां एसोसिएटेड प्रेस और अल जजीरा के ऑफिसेस थे, और Israel अभी तक सबूत नहीं दे सका कि उसके अंदर हमास का कोई भी ऐसा छोटा मोटा कोई ऐसा ग्रोह था या वहां से वो कैसे ऑपरेट कर रहा था, इसका सबूत Israel नहीं दे सका। इसका मतलब उसने सिर्फ मीडिया को साफ करने के लिए उस बिल्डिंग को रास्ते से हटाया। यही नहीं, शेयर कर दूं किस तरीके से बहुत बड़ा फ्रॉड हो गया है भक्तों के साथ। उन भक्तों के साथ हुआ है जो मुसलमानों से नफरत करते हैं, क्योंकि जो उनके सरपंच हैं, जो उनके लीडर हैं, जो ऐसे चैनल्स चलाते हैं, मैं आपके सामने रखूंगा उनकी भी वीडियो, लेकिन ज़्यादातर वो पाकिस्तान पे हमले की बात करते हैं, वो चाइना पे हमले की बात नहीं करते। और पाकिस्तान से लड़ने के लिए ही Israel काम आएगा, वो भी उन्होंने अपनी वीडियो में ही बताया है। मैं शेयर करूंगा। वैसे इनके ऊपर केस मामला दर्ज होने की बात हो रही है, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने मस्जिद अल नबवी का वो फुटेज दिखा दिया है एयर स्ट्राइक वाला, लोग इसके खिलाफ इस वक्त आवाज़ उठा रहे हैं। लेकिन क्या कह रहे थे वो मैं शेयर कर दूं, लेकिन उससे पहले सोशल मीडिया पर hashtag India stands with Israel जो ट्रेंड कर रहा था, उसके पीछे एक ही मकसद था। लोगों को सही गलत से कोई लेना देना नहीं था, लोगों को सिर्फ इस चीज़ से लेना देना था कि Israel मुसलमानों को मार रहा है, सिर्फ और सिर्फ यही वजह थी। और यही वजह की वजह से जो है वो लोग सपोर्ट कर रहे थे Israel का। आगे शेयर करूंगा कितना बड़ा झटका लगा है, लेकिन उससे पहले आप ये देख लें, जिनको गेंडा भी बोला जाता है सोशल मीडिया पे, लोग इनको अलग अलग नामों से बुलाते हैं, जो सिर्फ पाकिस्तान के हमले के टाइम पे ही Israel के सपोर्ट की बात करते हैं।
रहे कि कल जो हिंदुस्तान का आने वाला है, जो कल हिंदुस्तान के सामने सबसे बड़ा चैलेंज है, सीमा के बाहर का पाकिस्तान या सीमा के अंदर का पाकिस्तान, उस लड़ाई के समय भी हमारे साथ अगर कोई खड़ा होगा।
तो वो Israel ही खड़ा होगा।
जैसे कि मैंने बताया, इनके ऊपर कार्रवाई की बात चल रही है क्योंकि इन्होंने जो फुटेज का इस्तेमाल किया है वो मस्जिद अल नबवी है, ना कि मस्जिद अल अक्सा। और इनको किसने हक दिया है कि, कि, कि किसी का ऐसा फुटेज बना करके, चाहे वो मस्जिद अल अक्सा ही क्यों ना हो, उसका कंपाउंड ही क्यों ना हो, चाहे वो कोई मंदिर ही क्यों ना हो, ऐसे ग्राफिक्स बनाने क्यों हैं? सबसे पहले तो ये सवाल पूछना चाहिए इनसे। लेकिन उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूं कि कितना बड़ा झटका लगा है अंधभक्तों को। उसके पीछे की वजह यह है कि जैसे ओआईसी की मीटिंग थी कल, वैसे ही यूएन की भी मीटिंग थी और उस मीटिंग में इंडियन एम्बेसडर ने साफ तौर से कहा है कि India strong support to the just Palestinian cause and its unwavering support for the two state solution.
In conclusion, I reiterate India's strong support to the just Palestinian cause and its unwavering commitment to the two-state solution.
मतलब वो सोल्यूशन मांग रहे हैं, दोनों स्टेट के बीच से सोल्यूशन निकले और साथ ही साथ वो फ़लस्तीनियों के कॉज की सपोर्ट की भी बात करते हैं कि वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाते हैं जस्ट फ़लस्तीनियन कॉज। तो इसका मतलब भारत की तरफ से फ़लस्तीनियों के लिए भी आवाज़ उठाई जा रही है और Israel जो कुछ भी कर रहा है इतने दिनों से उसको लेकर के भी आवाज़ उठाई। उन्होंने अपने बयान में कहा कि जो भी जेरूसलम में हुआ, हरम शरीफ में हुआ, टेम्पल माउंट में हुआ, ये नाकाबिले बर्दाश्त है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये सारे हमले रमज़ान के महीने में हो रहे थे और इसको लेकर के भी उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई कि ऐसे हमले दोनों तरफ से, चाहे वो हमास करे चाहे वो Israel करे, दोनों तरफ से बंद होने चाहिए क्योंकि इसमें मौतें आम सिविलियंस की ज़्यादा हो रही है। इसका मतलब ये हुआ कि अंधभक्त जो इतने दिनों से ट्रेंड कर रहे थे कि इंडिया स्टैंड्स विथ Israel, अब उनको मुंह की खानी पड़ गई क्योंकि अब भारत ने यह फैसला किया है कि वो दो स्टेट के सोल्यूशन की बात करे और फ़लस्तीनियों की बात करे। साथ ही साथ मैं ये बता दूं कि ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी यानी 2019 में भी भारत ने वोट किया था फ़लस्तीनियों के राइट के लिए। एक कंट्रियों में एक इंडिया भी थी जिसने फ़लस्तीनियों के राइट्स की बात करी थी। और यही नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी ने भी Israel के बारे में क्या कहा था और फ़लस्तीनियों के बारे में क्या कहा था, एक झलक इस रिपोर्ट में भी डालें।
लेकिन मध्य पूर्व के बारे में यह स्थिति साफ है कि अरबों की जिस जमीन पर Israel कब्जा करके बैठा है वो जमीन उसको खाली करना होगी।
इन सारी रिपोर्टों को शेयर करने का एक ही मकसद है कि बताना चाहते हैं कि हमेशा से भारत अहिंसा के खिलाफ रहा है, हिंसा के नहीं। वो हमेशा चाहता है कि मिल करके इंसान रहे, तो हमेशा से ऐसे ही लोगों का सपोर्ट करते आया है और मजलूमों की आवाज़ भी बनता आया है। लेकिन ये अंधभक्त जिस तरीके से प्रोवोकिंग बातें करते हैं सोशल मीडिया पे, इनको मुंह की खानी पड़ गई। और इस बयान के बाद जहां भारत के एम्बेसडर ने यूएन में जो बयान दिया है, इसको लेकर चर्चा है। देखना यह है कि इस खबर के बाहर आने के बाद अंधभक्तों का क्या रिएक्शन आता है, क्योंकि ये खबर मैंने आपके लिए जल्दी से बनाई, जैसे खबर आई मैंने आपके लिए सामने रखने की कोशिश करी। अब देखना है कि इसका आउटकम क्या होता है। आपकी क्या राय इन सारी खबरों को लेकर कमेंट में जरूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।